हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Class 10th के कला के आलेखन कला के महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे। तो आलेखन कला के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सबको मैं लेकर के आ चुका हूं। इस वीडियो में आपके 20 अंक बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। 100% की गारंटी देता हूं कि आपका 20 अंक कहीं भी जाने वाला नहीं है। 100% यहाँ से पक्का होकर के आप यहाँ से जाएंगे, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन को समझते जाइए और याद कर लीजिए, यही हूबहू क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे। पहला क्वेश्चन हमारे पास है, मुख्य रंग कितने हैं, ठीक है। मुख्य रंग कितने होते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा, तीन रंग होते हैं, ठीक है। तो मुख्य रंग कितने होते हैं, तीन होते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला सही होगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास है, इनमें से शीतल यानी ठंडा रंग कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया है ऑप्शन हरा, लाल, नारंगी, पीला। तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर आपका क बिल्कुल सही है, हरा, ठीक है। तो हरा रंग को हम शीतल रंग कहते हैं या ठंडा रंग कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न में कौन सा रंग गर्म है। तो कौन सा गर्म रंग है, ठंडा रंग, हरा, हरा रंग को तो ठंडा रंग कहते हैं, लेकिन लाल को हम क्या कहते हैं, गर्म रंग कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें क बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है चौथा, ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं। तो ओस्टवाल्ड चक्र में आठ रंग होते हैं, याद रखिएगा कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं, आठ रंग होते हैं। ऐसा क्वेश्चन ना आए तो आप मेरा नाम बदल दीजिएगा, सारे यही क्वेश्चन आने वाले हैं आपके बोर्ड एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट की गारंटी देता हूँ, ठीक है। सारे क्वेश्चन को तैयार करके जाइएगा। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में, निम्नलिखित में द्वितीयक रंग कौन सा है। तो द्वितीयक रंग कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर क बिल्कुल सही होगा, नारंगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क इसमें सही है, द्वितीयक रंग नारंगी है, ठीक है। तटस्थ रंग कौन सा है, तटस्थ रंग कौन सा है, तो इसमें ऑप्शन नंबर क बिल्कुल सही हो जाएगा, सफ़ेद और काला, ठीक है। सफ़ेद काला जो है ये तटस्थ रंग कहलाता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा। सातवें प्रश्न की बात करते हैं। सात नंबर प्रश्न हमारे पास है, देख सकते हैं आप यहाँ पे, प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से हैं। तो कौन कौन से रंग जो है प्राथमिक और मुख्य रंग हैं, तो यहाँ पे देखिए लाल, नीला, पीला ऑप्शन नंबर ख में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ख बिल्कुल सही होगा, लाल, नीला, पीला जो है प्राथमिक अथवा मुख्य रंग है, ठीक है। आठ नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, कौन से रंग का माध्यम पारदर्शी होता है। तो कौन से रंग का माध्यम पारदर्शी जिसके आर पार देखा जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें ख सही होगा, तेल रंग, ठीक है। तो तेल रंग जो होता है ना, इस या इसका माध्यम जो होता है पारदर्शी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सफेद का विरोधी रंग कौन सा है। नौ नंबर क्वेश्चन है, सफेद का विरोधी रंग कौन सा है, तो सफेद का विरोधी रंग काला होता है, तो ऑप्शन नंबर क बिल्कुल सही होगा, ठीक। दस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। दस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है। लाल रंग में नीला रंग मिला देंगे तो कौन सा रंग बनेगा, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर आपका क सही होगा, बैगनी बन जाएगा, ठीक है। तो लाल रंग में जब नीला रंग मिलाएंगे तो बैगनी रंग बन जाएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न है, पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा। तो पीला रंग में अगर लाल रंग मिलाएंगे तो हमारे पास नारंगी रंग बनेगा, तो ये ऑप्शन नंबर क बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है हमारे पास, द्वितीयक रंग कितने होते हैं। द्वितीयक रंग कितने होते हैं ये प्रश्न पूछा जाए तो द्वितीयक रंग तीन प्रकार के तीन होते हैं, तो ऑप्शन नंबर घ सही हो जाएगा, ठीक है। तो तीन होते हैं, द्वितीयक रंग कितने होते हैं, तीन होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीयक रंग कितने होते हैं? तीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीले रंग का विरोधी रंग, विरोधी यहाँ पे होगा, विराधी लिखा है, ठीक है, ये गलत है। तो पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो पीले रंग का विरोधी रंग नीला होगा इसमें से, इसमें आप देख सकते हैं सब में क्या है, विरोध, नीला रंग जो है उसके अस्तित्व को खत्म कर सकता है, यानी कि पीले रंग के अस्तित्व को खत्म कर देगा, इसलिए पीले रंग का विरोधी रंग नीला कहलाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो ये सबको पता है कि सात रंग होते हैं, ऑप्शन नंबर क सही है। कला शब्द किस भाषा से लिया गया है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कला शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो ये संस्कृत भाषा से है, तो ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी पेंसिल बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? किस पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? तो ऑप्शन नंबर आपका क सही होगा, टू बी, ठीक है। तो टू बी पेंसिल से बनाई गई रेखा जो होगी अधिक काली होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है? तो टू एच, ठीक है, तो टू एच पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर है, फूल और सारे क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का उपयोग करना चाहिए? तो कौन से नंबर का, आ, कौन से नंबर ब्रश का उपयोग करना चाहिए फूल और आ, कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए? तो ऑप्शन नंबर क सही होगा, दो नंबर को, ठीक है। तो दो नंबर वाले को हमें यूज करना चाहिए, दो नंबर वाला ब्रश, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे पास है, बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? तो बनावट की दृष्टि से आलेखन तीन प्रकार के होते हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका ग बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, तो ग ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस है, अंतिम प्रश्न है, छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा? ठीक है, छत के छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा? तो आपको केंद्र, केंद्र को अलंकृत करना है तो केंद्रीय आलेखन, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क जो है बिल्कुल सही होगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसमें क सही हो जाएगा। इस तरीके से तो इस तरीके से मैंने इस वीडियो में आपको 20 महत्वपूर्ण प्रश्न बताए जो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। 100% इन क्वेश्चन में से आएगा, यही क्वेश्चन आएगा आपके बोर्ड एग्जाम में। इस क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा, आपके पेपर में यही सब क्वेश्चन न दिखे तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। 100% की गारंटी देता हूँ कि 20 में 20 नंबर पक्का फंस जाएगा, ठीक है। तो प्रविधि कला के भी जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सारे क्वेश्चन को लेकर के आएंगे, ठीक है।